नदी का रास्ता पहाड़ कभी नहीं रोक सकती, नदी अपना रास्ता पहाड़ को चीर कर बनाता है। उसी तरीके से kisan andolan को कोई नहीं दबा सकता है, कोई नहीं हटा सकता है।
मोदी ने लोग झूठा तो कहे थे अगर जालसाज इबके देखा जालसाज भी है।
ये Rakesh Tikait जी के आंसू नहीं थे, ये पूरे हिंदुस्तान के किसान के आंसू निकल रहे थे।
मैं इस वक्त खड़ा हूँ ghazipur Border पर। यहाँ पर हजारों की संख्या में किसान अपने आंदोलन लगातार जारी कर रहे हैं। काफ़ी किसान यहाँ पे मौजूद हैं हमारे साथ और किसान हैं, किसान नेता हैं, इनसे बात करते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
सरदार मंजीत सिंह, नोएडा से आया हूँ मैं, ग्रेटर, ग्रेटर नोएडा से।
सर, इस धरने को इतना समय हो गया है, क्या लगता है सरकार झुकेगी?
हाँ, क्यों नहीं झुकेगी सरकार? है सर, ये लोकतंत्र है, सरकार क्यों नहीं झुकेगी? ये सरकार को झुकना पड़ेगा। अब ये देख लीजिए सरकार, हम पिछले पैंसठ छियासठ दिन हम लोगों को हो गए, मुँह है, मी है, बारिश है, ठंड है, आंधी है, तूफान है, जब से हम पड़े हुए हैं। ये डेमोक्रेसी में कोई आवाज़ नहीं उठा सकता। हम माननीय मोदी जी से ये कहते हैं, जिस सुंदर तरीके से इन्होंने पूरी देश की जनता ने तुम्हें मैंडेट दे दिया, मैंडेट दिया है, ताजपोशी दी है, तो उसी खुले हृदय से तुम्हें बात करनी चाहिए। एब्सोल्यूट मेजोरिटी आप लोगों को दी है। ये किसान भटक रहा है, कुछ ना कुछ तो मांग ही रहा है। ये तीनों, ये क्या वैसी है, पागल ही है किसान यहाँ का अन्नदाता है जो। जब आप, जब आप विपक्ष में होते थे इसी आवाज़ को तुम उठाया करते थे, और आज तुम सत्ता में हो तो ये किसान दर दर टोकरे करा, उसी स्कीम को इन्होंने लागू कर दिया। और मैं ये कहना चाहता हूँ, पाँच जून को इन्होंने, जबकि ये महामारी का दौर चल रहा था, पूरी हिंदुस्तानी क्या पूरी देश में कोरोना और ये कोविड की महामारी जैसी बीमारियां आई हुई थी, और पाँच अक्टूबर, पाँच जून को ही ऐसी क्या वो आ रही थी, आफत आ रही थी, जो इस विधेयक को लेकर आए। क्या था ऐसी इमरजेंसी, क्या थी? हैं? कोई कौन सा देश का हित है इसके अंदर, कौन सा किसानों का भला था, किसके दबाव में ये किसान, ये, ये सरकार काम कर रही है? अडानी और अंबानी की सरकार है, शायद उसी के दबाव में काम कर रही होगी।
आज Mann ki B में किसान का जिक्र नहीं किया है, ऐसा सुनने में आया।
अरे मोदी जी, कभी जनता की भी बात सुन लो, अपने मन की बात तो सुन लो। ये जनता तराई तराई है। मोदी जी कहते थे राम राज लाएंगे हम। अरे मोदी जी, राम राज देखना हो तो यहाँ आइएगा बॉर्डरों पे। ये देखिए तुम्हारा अन्नदाता कैसे झूल रहा है यहाँ, कैसे कैसे परेशान है ये, कैसे कैसे तुमने अपने विधायक गुंडे, BJP-RSS के गुंडे यहाँ छोड़े हुए हैं। ये गुंडागर्दी बिल्कुल नहीं चली है। लोकतंत्र है, जनतंत्र है, जन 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 की आवाज़ उठ गई है, पूरा हिंदुस्तान खड़ा हो गया है। इसको जल्दी इसको मान लीजिए इनको, नहीं तो इसके नतीजे बहुत गलत होने वाले हैं।
बिल्कुल, हमारे चैनल के माध्यम से सरदार मंजीत सिंह जो खुद एक किसान नेता है, उनका कहना है कि सरकार अपनी जिद छोड़े। हमारे साथ चाचा हिंदुस्तानी हैं, इनका नाम चाचा हिंदुस्तानी से है। क्या नाम है आप?
मेरा नाम सुभाष चंदेल है, मैं चाचा हिंदुस्तानी के नाम से जाना जाता हूँ।
क्या देख रहे हैं इस, इस धरने को किस तरीके से देख रहे हैं?
मेरा कहना है किसानों की बात मान ली जाए माननीय मोदी जी को, और किसान अपने घर चले जाए, एमएसपी वापस हो जाए।
एमएसपी एमएसपी वापस हो जाए। और आ, किस तरीके से आ, किसान है वो यहाँ पर हर धर्म के लोग यहाँ पे मौजूद हैं। क्या नाम है जनाब आप?
मेरा नाम रईसुद्दीन सिद्दीकी, गुलावटी, जिला बुलंदशहर, यूपी।
बुलंदशहर से आए हैं।
जी हाँ, हम बुलंदशहर से आए हैं, किसानों के हित में लड़ाई लड़ रहे हैं।
कितने दिन से आप यहाँ पर हैं?
यहाँ हम रोज़ाना कभी कभी आ जाते हैं, कभी कभी रोज़ाना चले जाते हैं। जब भी आते हैं ये वापस चले जाते हैं। यहाँ रात को रुकना नहीं हुआ, लेकिन यहाँ के हालातों का सारा जायज़ा लेते रहते हैं। कभी टीकरी बॉर्डर जाते हैं तो कभी Ghazipur Border आते हैं और ये मंजर देख रहे हैं कि लोग किस तरीके से खिदमत कर रहे हैं और हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में बड़े प्यार के साथ में एक दूसरे की खिदमत कर रहे हैं और किसानों के ही हित में लड़ाई लड़ रहे हैं।
Rakesh Tikait जी के आंसुओं ने एक बार फिर से जनसैलाब पैदा कर दिया है।
ये Rakesh Tikait साहब के जो आंसू हैं, ये खाली उन्हीं के आंसू नहीं हैं, बल्कि पूरे हिंदुस्तान के किसानों के आंसू हैं, जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान को जगा दिया है, पूरे हिंदुस्तान के किसान भाइयों को जगा दिया है। मैं ये नहीं कहता किसी के पास कम ज़मीन है कि ज़्यादा ज़मीन है, असल में ये है कि किसान जाग चुका है। अब किसान मनमानी नहीं करने देगा और ना ही किसी सरकार की हमेशा चली ना चले। तो मैं माननीय श्री नरेंद्र मोदी से ये दरख्वास्त करूँगा कि इन किसान भाइयों की बातों पर नज़र डालें और किसानों भाइयों की बातों पर असर लें और इनके हित में बात करें, इनके हित में काम करें। जिस जिन जिन सूबों से, जिस तरीके से किसान भाइयों ने वोट दिया था और यहाँ तक पहुँचाया है, तो मैं माननीय नरेंद्र मोदी जी से ये बात कहूँगा कि इनके हित में बात करें, इनकी बात को सुनें।
बिल्कुल, एक एक दरखास्त है मोदी जी से कि किसान हित की बात करें। हमारे साथ एक और किसान जी हैं, क्या नाम है आप?
आदित्य प्रताप सिंह, जिला शाहजहांपुर से हूँ मैं।
आप शाहजहानपुर से हैं?
जी जी जी।
कितने दिन से हैं आप?
देखिए, मैं स्टार्टिंग से हूँ, बीच में आना और जाना चलता रहता है, लेकिन मैं स्टार्टिंग से हूँ जब से आंदोलन शुरू हुआ है।
छब्बीस तारीख के बाद आंदोलन को ख़त्म, जैसे ऐसा लग रहा था आंदोलन अब ख़त्म होने वाला है, लेकिन एकदम से दोबारा से करवट हुई। Rakesh Tikait जी मन से मतलब भावुक होकर रोए हैं, तो वो आंसुओं का असर है कि दोबारा से आंदोलन खड़ा हो गया।
देखिए, गलतफहमी थी सरकार और प्रशासन की कि संख्या कम हो गई है तो आंदोलन खत्म कर दिया जाए। ये बहुत बड़ी गलतफहमी थी। किसान 20 दिन से इंतजार कर रहा था कि छब्बीस छब्बीस जनवरी की परेड में हम भी वहाँ जाएंगे, हम भी सड़कों पर निकलेंगे, और उसी कारण जो है कुछ किसान कम हुआ था। कुछ लोग 25 को आए, 26 को निकल गए थे। लेकिन ये इन लोगों की साजिश, साजिश थी इस तरीके की कि अब किसान कुछ कम हुए हैं, अब इनको यहाँ से हटा दिया जाए। ये गलतफहमी में ना रहे, ये देश का अन्नदाता है। और जैसे आपने देखा ना, ये Rakesh Tikait जी के आंसू नहीं थे, ये पूरे हिंदुस्तान के किसान के आंसू निकल रहे थे। और उनका एक आंसू गिरेगा तो हम जैसे किसान जो है ना, इस हिंदुस्तान का किसान, उनके एक आंसू पर उनके लिए खून बहाने को तैयार है।
बिल्कुल, यहाँ पर जितने भी किसान हैं सब कंधे से कंधा मिलाकर साथ कर रहे हैं। क्या नाम है आप?
मेरा नाम भंवर सिंह है, भारतीय किसान यूनियन मंडल अध्यक्ष सहारनपुर।
कितने दिन से हैं आप?
हम तो शुरू से ही हैं भाई, बीच में चले गए थे एक दो दिन, ज़्यादातर यहीं रहे।
पहले से जोश में हैं धरना?
पहले से जोश में है। ये भी आपने पूछा अब छब्बीस तारीख में कुछ वहाँ उसके बाद में कम हो गया था, लोगों ने ये एहसास नहीं था सरकार इतनी गिर जाएगी, सरकार इतनी जालसाज है। मोदी ने लोग झूठा तो कहे थे अगर जालसाज इबके देखा जालसाज भी है। अच्छा, आपके चैनल के माध्यम से बताना चाह रहे, जिन्हें वहाँ जो गुंडागर्दी करी वह किसान थे या बीजेपी के थे, बताइए आप। अगर मैं वहाँ गुंडागर्दी उन्हें करी, ये पता लग गया चैनल के आपके, आपने तो दिखा रहे सब। अगर मैं बीजेपी के कार्यकर्ता थे, प्रधानमंत्री के साथ फोटो है, गृह मंत्री के साथ फोटो है, क्या मैं किसान थे? सन्नी देओल की, जिनके आप एक बात बताओ, हमारे पे इल्ज़ाम झूठा लगा रहे, और हम आज भी, हम तो आज भी सम्मान करें कोर्ट का, आज भी सम्मान करें। चौधरी साहब ने कहा हम कोर्ट का सम्मान करें, भाई जो भी किसान के लो इन्हें कर रखा है, हम आज भी कहें जो बुरा करेगा भरेगा। किसान बुरा नहीं करता, किसान ने भरता नहीं। किसान तो पेट तो भरे, अन्नदाता है जिन्हें अन्नदाता बता मैं।
बिल्कुल, ये अन्नदाता पिछले काफ़ी समय से सड़कों पर है और अपने आ, मांगों को लेकर लगातार खड़ा हुआ है। हमारे साथ यूथ भी हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शौकत अली है और मैं बिहार से हूं और दो तारीख से लगातार इस आंदोलन में जमे हुए हैं।
बिहार से आए हैं आप?
हाँ, बिहार से आए हुए हैं। देखिए, ये सरकार कहीं ना कहीं तनाशा और घमंड में चूर है, क्योंकि ये ग्यारहवीं दौर का बैठक हो चुका, लेकिन किसानों का समस्या का हल नहीं निकाल रही है। मोदी जी, आपसे किसान क्या मांग रहा है? सूरज और चांद थोड़ी मांग रहा है, आपसे वही चीज मांग रहा है जो आप इसको देना चाहते हैं। ये कृषि कानून किसानों के हित में है, लेकिन किसान कह रहा है कि हमको कानून नहीं चाहिए, तो आप रद्द क्यों नहीं कर देते? आज कल आज कृषि कानून रद्द हो जाएगा, एमएसपी पर कानून बन जाएगा, किसान अपने अपने घर चले जाएंगे। इसमें दुख की क्या बात है भाई, परेशानी की क्या बात है? मोदी जी, आप कृषि कानून रद्द कर दीजिए, एमएसपी पे कानून बना दीजिए, हम अपने अपने घर चल जाएंगे। और दुर्भाग्य इस बात का है कि देखिए, ये बीजेपी सरकार, मोदी सरकार कितना हद से गिर गई है, कितनी गंदी राजनीति कर रही है। हम बता रहे हैं, छब्बीस सत्ताईस तारीख को हम यहीं थे, यहीं से Ghazipur Border से परेड लेकर निकले हम लोग, ट्रैक्टर परेड। आईटीओ पहुंचने से पहले पुलिस ने लाठीचार्ज कर दी, आंसू गैस के गोले छोड़ दिए। अरे भाई, तुमको आंसू गैस ही छोड़ना था, गोली ही चलाना था, परमिशन क्यों दिया तुम हमको? हमको क्यों जाने के लिए बोला? और उसके बाद सत्ताईस को रात को यहाँ पर हम लोग थे, बहुत कम लोग था, और हम लोग को डर लग रहा था कि क्या से क्या हो जाएगा। पुलिस यहीं से फ्लैग मार्च कर रही थी, लगभग एक हज़ार के करीब पुलिस थी, दो हज़ार पुलिस के करीब थी। और उधर दिल्ली बॉर्डर, हर बॉर्डर को सील कर दिया गया था चारों तरफ से। कोई किसान अगर बाहर भी जाना जाता था तो नहीं जा सकता था।
षड्यंत्र था।
बिल्कुल षड्यंत्र था। ये सरकार कहीं ना कहीं किसानों को कुचलना चाह रही थी, आंदोलन को खत्म करना चाहती थी। लेकिन एक बात सुन लीजिए, नदी का रास्ता पहाड़ कभी नहीं रोक सकती, नदी अपना रास्ता पहाड़ को चीर कर बनाता है। उसी तरीके से kisan andolan को कोई नहीं दबा सकता है, कोई नहीं हटा सकता है। ये आंदोलन तभी खत्म होगा जब तीनों कृषि कानून रद्द होगा और एमएसपी पर कानून बनेगा, तभी हम जाएंगे।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम श्रवण पांडे, मैं जनपद बस्ती उत्तर प्रदेश से हूँ, नियर बाई अयोध्या। हाँ, ये समझिए आप, जो ये सरकार, मौजूदा सरकार है, इस सरकार ने अपने ऐसे षड्यंत्र, इतनी मतलब समझिए सत्य को हराने के लिए इस सरकार ने इतना षड्यंत्र रचा। छब्बीस जारी, छब्बीस जनवरी को जो घटना हुई, वो घटना पूरा देश उसके लिए वो है, शर्मसार है। लेकिन मौजूदा सरकार अगर दीप सिंह सिद्धू उस वक्त लाल किले पे वहां पे पहुंच के और इस घटना को अंजाम दिया, ये सरकार जो दोषी है उसको क्यों नहीं वो करती है, उसके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करती है? देश का प्रत्येक किसान जो अन्न उपजाता है वो खाने के लिए रोटी देता है। ये सरकार ऐसे देश में पहली सरकार है जिसने देशद्रोह और खालिस्तानी के नाम से पुकारने का काम किया है। ये अहंकार सरकार अपने सरकार को, अहंकार को तोड़े। और जो आज प्रधानमंत्री मोदी जी Mann ki Baat करते हैं, Mann ki Baat आप सड़सठ दिन हो गए किसानों से नहीं कर पाते हैं। आप सिर्फ और सिर्फ अपने चुनाव के लिए, बंगाल में चुनाव है, वहां के पांच तथ्यों के बातों पे आप बात कर सकते हैं, लेकिन किसानों के साथ नहीं बात कर सकते हैं। ये अहंकार सरकार के अहंकार को तोड़ेगी और ये जो तीनों कानून है ये सरकार को वापस लेने पड़ेंगे और एमएसपी पे गारंटेड कानून बनाना पड़ेगा। संघर्षों से लिखी गई, संघर्षों से लिखी गई ये दास्तां किसानों की, साजिशों से नहीं बुझने वाली ये आग है किसानों की। जय जवान जय किसान, इंकलाब जिंदाबाद।
ये यूथ की आवाज़ है और यूथ को दबाया नहीं जा सकता, यूथ की आवाज़ को कुचला नहीं जा सकता। साथ ही बुजुर्ग भी हैं, उनका भी एक अनुभव होता है। सर क्या नाम है आपका,
उपेंद्र तोमर, बागपत।
कहाँ से आए आप, क्या कहना है?
भाई कहने को तो ये है, एक बात है, जैसा कि वो ट्रैक्टर परेड थी, जानी तो आनंद विहार बस अड्डे की तरफ से थी, वे बैरियर क्यों हटाए इन्होंने आईटीओ के? आईटीओ में पहले से मौजूद आदमी, वे कहाँ से आए? लाल किले के गेट किसने खोले? लाल किले पे फोर्स मिलिट्री लगी हुई थी, वो कहाँ थी? जब से ग्यारह बारह दौर की वार्ता में जय दफे भी वार्ता विफल हुई, यही दफे आंदोलन नए तरीके से खड़ा हुआ। ये इसका अंत करना चाह रहे थे आंदोलन का छब्बीस सत्ताईस तारीख में। एक साजिश थी इनकी, एक राजनीतिक मतलब भाजपा का सिस्टम षड्यंत्र इस तरीके से था कि आज के हालात में जो आज बड़ौत में रैली हो रही, जयंत चौधरी जी जा रहे वहाँ, दो लाख किसान वहाँ मौजूद है, जब तीन बजे रैली है, उनके जाने से पहले वो हालात है कि वो फील्ड भी छोटा पड़ गया।
बिल्कुल आप वाजिब सवाल है। आपका कहना है कि ये सरकार जो है, आ, नीति विरोधी काम कर रही है और किसानों को दबाने की कोशिश कर रही है, किसानों को बदनाम करने की कोशिश कर रही है, ऐसा किसान यहाँ पर आरोप लगा रहे हैं। कैमरा पर्सन संताज के साथ अंशुमन यादव, Ghazipur Border, दिल्ली।